17 March 1986, 17 March 1986 को NCB का गटन हुआ था, 34 साल हो गए हैं, आप मान लीजे, आपके लिए ये स्पेकुलेटिव सिचुएशन है, लेकिन आप जाज कर रहे हैं और दिपेका पड़कोन इस बात पर अड़ जाती हैं, कि हैश मतलब मोटी सिगरेट, वीड मतलब पतली सिगरेट, माल सिगरेट, अब क्या करते हैं? वीड मतलब पैसा, हैश मतलब खोटे सिगरेट, चोटे सिगरेट, वीड सिगरेट, ये सिगरेट, वो सिगरेट, आप क्या करते हैं, मिस्टर मिश्रा, जिस हिसाब से जो चल रहा है, जिस हिसाब से बातें, conversation आगे बढ़ रहा है, और जिस हिसाब से आगे जूट बोल रहे हैं, तो उसी को हम दूसरे जो तथ्ये, दूसरे आदमियों जो कहते हैं, उनसे हम confront करा के बोलेंगे, आप ये गलत बोल रहे हैं, बस उसकी बात वो आगे बढ़ेगा, क्योंकि खाली वो कहें, इस नाट one-to-one, कि मैं कुछ कह दिया, और उन्होंने कुछ deny कर दिया, उसके आसपास में बाकी जो रिलेवेंस हैं, बाकी जो लोग हैं, बाकी जो एक्टर हैं, उससे जो जुड़े हुए हैं, वो उनका क्या कहना है, और जो बासिकाली जो चीजें बाहर आती है, आप तो कहें देंगे कि माल का मतलब कुछ भी हो सकता है, लेकिन माल का मतलब कोई भी हो सकते हैं, लेकिन आगे conversation कैसे बढ़ता है, उसी वो बड़ ज्यादा रिलेवेंस है, बाकी जो आदमी आपके साथ जो कह रहे हैं, तो बात वो नहीं क्या करिश्मा जो कि एक तरह से को-accused है इस मामले में, जो समन बुलाए गया है, वो भी बगल वाले कमरे में यही कह रही थी, same to say, जो दिपका पड़ कोन कह रही थी, वही वो भी कह रही थी, कि M से माल, माल मने cigarette, हैश और वीड दोनों छोटी cigarette, मोटी cigarette, पतली cigarette, यही कह रही थी दोनों, अ वैसे में आप क्या कीजेगा, क्या आसपास की जो जाच है, वो बहुत important नहीं है इसमें, कि आप date, money trail, कौन सा peddler, कहां पे drugs की delivery, यह पूरी जानकारी रहती है और उसके बिना पर फिर आप pin down करते जी बिल्कुल देखिए, एक evidence जो है, stand-alone basis में कभी एप्रेज या evaluate नहीं होता, उसका relevancy डेटरमाइन किया जाता है, बाकी जो तत्य आपके सामने है, उसको जुड़ते हुए क्या meaning निकलता है, basically वो ultimately जाके रुकते देखिए, कानून तो evidence के उपर चलेगा, क्या evidence आप प्र क्या है, उनको भी पता है, क्या चल रहा है, क्या नहीं है, लेकिन हम कानूनी तोर पर बात करेंगे, investigation की तोर पर बात करेंगे, जो चीज हम प्रूब कर पाएंगे during investigation, उसका की महत्वर हैगा, बिल्कुल, जो प्रूब हो पाएगा, एंड्रिया डिसूजा, पूरा करने से नहीं होगा, जी. करता है कि जो नसा करता है, अगर वो जो नसा करता है, इसका मतला है कि जो बर्तमान में कर रहा है, उसी को ही हम पेनल्टी देंगे. देखिए, लीगल ड्राफ्टिंग में जो टेंस है, टेंस के साथ टाइम का कोई रेलेवन्स नहीं है, आप चाहिए एक साल पहले मडर क्या हो, आप पांच साल पहले मडर क्या हो, एक साल पहले ओफेंस क्या हो, या दो साल पहले ओफेंस क्या हो, वो कानून के जो वेर्ब यूज होते है, उसमें आपने ओफेंस कमिट किया है, तो इन्वेस्टिएशन कि अभी बहुत बड़ा ओफिंस नहीं मैं अभी भी फिर हर बार में लगातार कहता हूँ आया हूँ कंजम्शन इतना बड़ा ओफिंस नहीं है एंडीपी एसक्ट उसको बड़े सौफ हिसाब से उनको विक्तिम के हिसाब से देखे ही तह करता है जो भी लेना है अभी जो बात चल रही हो section 67-A में एक finding inquiry चल रहा है जो बात बात चल रही हो section 67-A में एक finding inquiry चल रहा है यह दो ना भी रही न रही ना पिए वेक्सट उसक्ट उसकत पर आगे बड़ेगा ठीक है आndreya मैं एकी कमेंट कहूंगा कि कि एबरीबोडी इसमें चल रहा है मैं अगर अबी से, आभी से में ट्राइल करके मैं कोई जज्मेंट देना नहीं चाहता है आई वलोडी ट्यल अबरी बाडी बीवरी इनोजन अंटिल प्रोवन-गिल्टी